मैं किसी और की वीडियो डालता हूं लेकिन plus snapchat के filter वगरा उस करता हूं क्या मुझेMA करिषिटर मिलेंगे आज का पहला कोषन तो जी हां हम किसी यह भाई किसी और की वीडियो डालते हैं ठीक है लेकिन snapchat के filter वगएरा यूज़ करते हैं तो इनको क्या करश्टर मिलेंगे आपकी स्क्रीन पर यह snapchat की टर्म एंड करणिशन यह मेरी नहीं है Snapchat खुद कहते हैं आपके सामने यह मैं पिछली वीडियो में बता चुका हूं आपके सामने हैं कि आपका ओरिजनल वीडियो होना चाहिए Snapchat के कैमरे से आपको वीडियो से बनानी है तब जाके उसके बाद आपको फिल्टर लगाने हैं उनकी जो एडिटिंग टूल्स हैं वो यूज़ करने है तो अगर आप किसी और की वीडियो यूज़ करते हो तो आपको क्रिस्टल नहीं मिलेंगे ठीक है आप चलते हैं नेस्ट कोशिन तरफ इन्होंने कमेंट किया है बहुत अच्छा कि इस बंदे को कुछ नहीं बता यानकि मुझे कुछ नहीं बता तो तो अगर कोई आपकी वीडियो पर एड देगा उस कंपनी का फायदा होगा और फिर उसमें से कुछ हिस्सा आपको मिलेगा कुछ Snapchat रखेगा समझ रहे हो बात इसलिए मुझे इनका कमेंट बुरा नहीं लेगा कि इस बंदे को नहीं पता क्योंकि इनोंने शायद एक ही वीडियो देखी हैं मैंने पिछली वीडियो में कहा था कि एक हजार मिनिममम व्यूज चाहिए नहीं चाहिए राइट Snapchat की एटरमेंट कंडिशन है जो नई पॉलसिस आई है कि सिरफ एक हजार व्यूज चाहिए लेकिन वह मिनिममम है मेरी जान मिनिममम व्यूज आपको बहुत सारे व्यूज चाहिए क्योंकि अगर जितने बहुत सारे व्यूज आएंगे तभी तो एक कंपनी को जो एड़ देगा आपकी वीडियो के बाद उसको फाइदा होगा, वो फाइदा कुछ आपको मिलेगा, कुछ Snapchat रखेगा, राइट, तो हमें बहुत सारे व्यूज चाहिए, ये मद सोचो कि सिरफ एक ही हजार व्यूज चाहिए, वो तो minimum है, जो Snapchat की नई ट्रेमेंट पॉल्स है, ठीक है, तो ठेंकी सो मज़ आपने comment किया ठीक है, तो आप मेरी सारी व्यूज देख लेना, मैंने उसमें काया है कि बहुत सारे व्यूज चाहिए, एक हजार तो minimum है, ठीक है, आपने comment किया, आप ऐसे comment करते रहो, और जुड़े रहो, और जुरूद नहीं है कि मुझे ही बहुत सारा ग्यान हो, ठीक है, मैं भी study करता हूँ, knowledge लेता हूँ, तो अगर आपको अभी knowledge है, comment करो, दूसरों को बताओ, अगर मेरे comment के उपर comment करेगा, मुझे कोई बुरा इन लेगा, कि मैं पहले study करता हूँ, अच्छी तरह उसके बाद वीडियो बनाता हूँ, right, so अभी चलते है next question ही तरफ,